सो और मेरे भाई स्वागत है आपको हमारे और एक न्यू वीडियो पर। तो भाई अगर आप एक Jio सिम यूजर हो, आपका इंटरनेट काफी ज्यादा स्लो चल रहा है, तो कृपया करके आप इस वीडियो को स्किप ना करके एंड तक वॉच करो। यहाँ पर मैं आपको एक ऐसा 5G APN setting बताने वाला हूँ जिसके कारण आपका जो इंटरनेट है पहले के मुकाबले बहुत ही ज्यादा फास्ट देखने को मिल जाएगा। और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो आपसे रिक्वेस्ट है प्लीज यार आप वीडियो को एक लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इसी रिलेटेड और भी इंफॉर्मेटिव वीडियो आपको इस चैनल पर हमेशा मिलता रहेगा। और अगर आपका कोई भी फ्रेंड Jio सिम यूज कर रहा है तो उसको भी इस वीडियो को शेयर करो। यहाँ पर मैं आपको जो सेटिंग बताने वाला हूँ वो काफी ज्यादा इंफॉर्मेटिव है, तो प्लीज आप वीडियो को स्किप ना करके एंड तक वॉच करिए। तो चलिए वीडियो को यहाँ से शुरू करते हैं और देख लेते हैं कि किस तरह से आपको ये सेटिंग करना है। हाँ तो भाई इस APN को सेट करने के लिए सबसे पहले आपको अपने फोन के सेटिंग को ऑन करना होगा। ऑन करने के बाद SIM cards and mobile network पर जाना है। Then उसके बाद आपको यहाँ पर Jio सिम सिलेक्ट करना है। जिस भी Jio सिम से आप अपना इंटरनेट यूज कर रहे हो तो यहाँ पर सिलेक्ट कीजिए। सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर एक्सेस पॉइंट नेम्स पर जाना होगा। यहाँ पर आप देख सकते हो मेरे पास यहाँ पर वोडाफोन शो हो रहा है क्योंकि मेरे पास Jio सिम अभी के लिए नहीं है और मैंने ये APN ट्राई किया है। आपको मैं एग्जांपल देने के लिए इस मोबाइल का यूज कर रहा हूँ और फिलहाल के लिए मैं इस मोबाइल पर आपको पूरी APN setting बताऊंगा, तो आप वीडियो को स्किप ना करके एंड तक वॉच करिए। आपको यहाँ पर न्यू APN प्लस के आइकन पर टैप करना है। टैप करने के बाद एडिट एक्सेस पॉइंट नेम पर आपको लेके आ जाएगा। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको नेम के ऊपर टैप करना है। टैप करने के बाद यहाँ पर आपको मैं जैसे ही लिखता हूँ ठीक उसी तरह से आपके फोन पर लिखना होगा, ठीक है। तो यहाँ पर जे कैपिटल में लिखना है, उसके बाद आई ओ लिख देना है, then उसके बाद स्पेस देना है और यहाँ पर आपको एन कैपिटल में लिखना है, ई टी लिख देना है, then उसके बाद फिर से स्पेस देना है और यहाँ पर आपको फाइव जी लिख देना है। जी जो है वो कैपिटल में होना चाहिए। ठीक उसी तरह से आपको लिखना होगा जैसे मैं यहाँ पर लिखा हूँ और उसके बाद ओके कर दीजिए। ओके करने के बाद सेकंड के ऑप्शन पे APN दिख जाएगा, यहाँ पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर कैपिटल में जे लिखना है और यहाँ पर आई ओ लिख देना है। फिर से आपको यहाँ पर एन कैपिटल में लिखना है और ई टी लिख देना है और आपको यहाँ पर फिर से फाइव और जी कैपिटल में होना चाहिए। तो आप देख सकते हो यहाँ पर सभी लाग होना चाहिए और उसके बाद ओके कर देना है। ओके करने के बाद प्रॉक्सी और पोर्ट को आपको नोट सेट रहने देना है। यूजर नेम पर आना है। आने के बाद यहाँ पर आपको पहले एट the rate लगा देना है और उसके बाद आपको यहाँ पर स्मॉल लेटर में G I O N E T लिख देना है। Then उसके बाद आपको यहाँ पर फाइव लिखना है और जी कैपिटल में लिखना है और ओके कर देना है। तो यहाँ पर ऐसे ही लिखना है जैसे ही मैं लिख रहा हूँ ठीक उसी तरह से। तो आपको यहाँ पर पासवर्ड नोट सेट रहने देना है। सर्वर पर आना है। आने के बाद यहाँ पर आपको डब्ल्यू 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 डॉट और उसके बाद आपको यहाँ पर Jio स्मॉल लेटर में डॉट सी ओ एम, ठीक है। तो यहाँ पर ये लिखने के बाद ओके कर दीजिए। ओके करने के बाद तो यहाँ पर आपको नीचे की तरफ ऑथेंटिकेशन टाइप देखने को मिलेगा, इसके ऊपर टैप कीजिए, पेप और चैप सिलेक्ट कर दीजिए। Then उसके बाद आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद APN प्रोटोकॉल का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इसको टैप कीजिए। टैप करने के बाद I P V four slash I P V six select करना है और APN रोमिंग प्रोटोकॉल पर भी सेम सिलेक्ट कर देना है, I P V four slash I P V six. Then उसके बाद आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना होगा और मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग जो है वो बी आर आर का है, तो यहाँ पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पर मैं बी आर आर का सेटिंग बताने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए। तो यहाँ पर अनस्पेसिफाइड को आपको अनटिक करना है, एल टी सिलेक्ट करना है और नीचे की तरफ आपको स्क्रॉल करना है। यहाँ पर जी पी आर एस का ऑप्शन देखने को मिलेगा तो इसको सिलेक्ट करना है। Then उसके बाद ओके कर देना है।
जैसे ही आप ओके करेंगे तो ये हमारा जो APN setting है वो पूरी तरह से कंप्लीट हो जाएगा। और यहाँ पर मोर के ऑप्शन पर टैप कीजिए। टैप करने के बाद इसको सेव करिए। सेव करने के बाद आपको यहाँ पर इस नेटवर्क को सिलेक्ट करना होगा। सिलेक्ट करने के बाद अपने फोन को रिबूट करिए और उसके बाद आपके फोन के डाटा को ऑन कीजिए। Then उसके बाद आप देख सकते हो आपका इंटरनेट कितना ज्यादा फास्ट हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ आप इस APN setting को अच्छी तरह से समझ गए होंगे। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिए। चैनल पर अगर न्यू आया हो तो प्लीज यार वीडियो को एक लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इसी रिलेटेड और भी इंफॉर्मेटिव वीडियोस आपको इस चैनल पर हमेशा मिलता रहेगा। तो चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए इजाजत दीजिए। जय हिंद।